चला गया जो समय लोट कर कभी नहीं फिर आता, सदा समय को खोने वाला कर मलमल पचताता। जसने इसे न माना उसको इसने भी ठुकराया, लाख यतन करने पर भी हाथ न उसके आया। हो जाता है एक घड़ी के लिए जन्म भर रोना, समय बहुत ही मुलेवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। धन खो जाता, स्वम करने से फिर मनुश्य है पाता, स्वास्थ बिगर जाने पर उपचारों से है बन जाता, विद्या खो जाती, फिर भी पढ़ने से है आ जाती, लेकिन खो जाने से मिलती नहीं समय की थाती। जीवन भरभट को, छानों, दुन्या का कोना कोना, समय बहुत ही मुलेवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। रहता थी बापू की कति में हर दम घड़ी लटकती, उन्हें एक्षण की बरबादी थी, अत्यधिक खटकती। बच्चो, तुम भी उसे भांति पलपल से राप उठाओ, व्यर्थ न जाए कभी एक्षण, ऐसा नियम बनाओ। गाठ बांधलो नहीं पड़ेगा, कभी तमें दखधोना। समय बहुत ही मुलेवान है, व्यर्थ कभी मत खोना। इस कभी तमें कभी ने बताया है कि बीता हुआ समय लोटकर नहीं आता है। हर्क्षण बहुत कीम्ती होता है, इसे व्यर्थ नहीं गवाना है। बहुत सा चीजें खो जाने पर पनिश्रम करने से फिर से आ जाती हैं, जैसे धन, विद्या। किन पर बीता समय दोबारन नहीं आता है। कभी ने कहा है कि समय के महत्व को समझना चाहिए। इसका सदुपियो करने में ही दो धिमानी है। बच्चों, हमें हर जगह समय पर पहुँचने की आदत बनानी चाहिए। जैसे विद्याले समय पर पहुँचना, यात्रा करने के लिए स्टेशन, हवाई अड़े समय पर पहुँचना अच्छा है। समय की पाबंदी रखने से, काम सरलता से और बना किसी मानसिक तनाव के होते हैं।